Class I hope you all are doing well. हमारे पास नंबर वन है प्रपोजिशन ऑफ टाइम ठीक है प्रपोजिशन ऑफ टाइम क्या होता है? तो उसकी डेफिनेशन है the relationship of time relationship time के between the nouns to the other parts of a sentence किसके बीच का रिलेशनशिप बताता है हमें ये? टाइम नाउन का दूसरे पार्ट से सेंटेंस के अंदर जो यूज़ हो रहा है, वो नाउन का दूसरे पार्ट से क्या रिलेशन है या क्या टाइम है उनके बीच में, ठीक है? ये हमें कौन बताता है? प्रपोजिशन ऑफ टाइम बताता है। एग्जाम्पल है इसकी he started working at ten A M ठीक है? उसने जो है वो काम स्टार्ट किया, कब स्टार्ट किया? दस बजे। जो हमारे पास एट यूज़ हो रहा है, इसे हम क्या कहेंगे? प्रपोजिशन ऑफ टाइम ये हमें क्या बता रहा है? टाइम बता रहा है। सही है? यहाँ वैसे there is a holiday in December sir जब दिसंबर के जो है हमें छुट छुट्टियाँ मिलती हैं। There is a holiday in December ठीक है? हॉलीडे होगा, कब होगा? दिसंबर में। हमें क्या बता दिया? हमें टाइम बता दिया कि दिसंबर में होगा। तो इन जो यूज़ हो रहा है, वो हमें क्या, ये क्या यूज़ हो रहा है हमारे पास? प्रपोजिशन ऑफ टाइम यूज़ हो रहा है, ठीक है? और भी इसके जो वर्ड्स हैं प्रपोजिशन के, वो देख लेते हैं टाइम में जो यूज़ होते हैं। Most common preposition of time are ठीक है on at in from to for since ago before till until by ये सारे जो हमारे पास वर्ड्स हैं, ये कैसे, किस लिए यूज़ होते हैं? इन्हें क्या कहते हैं? प्रपोजिशन ऑफ टाइम ये हमें टाइम शो कर रहे होते हैं सारे वर्ड्स इसके अलावा और भी वर्ड्स होते हैं, तभी इधर लिखा लिखा हुआ है सेक्ट्रा ठीक है? इसे सेक्ट्रा कहते हैं। ये सारे वर्ड्स जो हैं, ये हमारे लिए, ये कौन है? प्रपोजिशन ऑफ टाइम है। ओके अल्लाह हाफिज़ क्लास।